Hello gardeners, welcome to my Sunshine Balcony Garden. Winter बहुत जल्द ही आने वाला है, इसलिए विंटर आने से पहले ज़रूर अपने प्लांट को आप फर्टिलाइज़ करें। तो ये नवंबर मंथ है और मेरे गार्डन में सभी प्लांट को फर्टिलाइज़ करूँगी विंटर आने से पहले। तो मैं आज वीडियो में वही दिखाऊँगी कि मैंने कौन सा fertilizer मैंने इस्तेमाल किया है और कैसे मैंने fertilizer अपने सभी पेड़ों को दिया है। हम सभी को पता है कि दिसंबर जनवरी मंथ जो होता है वो प्लांट के लिए डॉर्मेंसी पीरियड होता है और उस टाइम पे हम लोग कोई भी fertilizer प्लांट पर इस्तेमाल नहीं करते हैं। डॉर्मेंसी में अगर प्लांट को आप खाना देंगे तो तो प्लांट वो खाना नहीं खाएगा और वो खाना वैसे ही पड़ा रहेगा, तो इसलिए वो खाना बिल्कुल वेस्ट होगा, यानी कि fertilizer बिल्कुल वेस्ट होगा। तो इसलिए दिसंबर और जनवरी ये दो मंथ इंडिया में सबसे ज़्यादा ठंड के टाइम होता है और इसीलिए प्लांट को प्लांट को फर्टिलाइज़ हम लोग नहीं करते हैं। तो चलिए जल्दी से खाद बना लेती हूँ। मैंने जो खाद बनाया है वो है vermicompost लिया है मैंने, और आप चाहो तो काउ डंग भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो एक मुट्ठी एक प्लांट के लिए मैं लूँगी vermicompost और उसके साथ मैं थोड़ा सा यहाँ पे लूँगी हॉर्न डस्ट और उसके साथ थोड़ा सा बोन मिल। ये तीनों चीज़ मिला के मैं fertilizer यूज़ करूँगी सभी प्लांट के लिए। आपको और एक चीज़ ध्यान में रखना है वो है कि आपके पॉट के साइज़, अगर आपका पॉट का साइज़ बहुत बड़ा है तो फिर fertilizer fertilizer का quantity भी थोड़ा सा बढ़ जाएगा। तो मैंने fertilizer बना लिया है और मैंने थोड़ा सा इसमें मेरा पुराना गार्डन सॉइल मिक्स कर लिया है और इस तरह से मैं सभी प्लांट को एक मुट्ठी करके खाद दे दूँगी। अगर आपका पॉट का साइज़ दस इंच से बड़ा है या फिर दस इंच है तो आपका खाद का quantity भी बढ़ जाएगा। जब भी आप फर्टिलाइज़ करें अपने प्लांट को तो हमेशा इस तरह से गुड़ाई कर लीजिए और और पॉट के हर साइड में सर्कल की तरह इस तरह बना लीजिए और गुड़ाई कर लीजिए। और यहाँ पे आप फर्टिलाइज जो बनाया है वो fertilizer आप इसमें ऐड कर दीजिए और फिर ऊपर से आप फिर से मिट्टी को आ, उस fertilizer के ऊपर डाल दीजिए। प्लांट के जो fertilizer है वो उसके रूट तक पहुँच जाए। आप देख सकते हैं कि मैंने ऑलरेडी fertilizer डाल दिया है और थोड़ा थोड़ा fertilizer इसके ऊपर भी आ गया है क्योंकि पानी देने के बाद थोड़ा सा ये fertilizer ऊपर तक आ चुका है। और एक चीज़ जो मैंने fertilizer के साथ ऐड किया है वो है चाय की पत्ती। चाय पीने के बाद जो चाय की पत्ती बच जाता है वो चाय की पत्ती आप धूप में सुखा लीजिए और वो आप अपने fertilizer के साथ ऐड कर लीजिए। ये बहुत ही हेल्पफुल होता है स्पेशली इंडोर प्लांट के लिए। तो दिसंबर और जनवरी में और कोई खाद मैं नहीं नहीं डालूँगी और जितना खाद देना था मैंने ऐड कर दिया है। इसी तरह आप भी आपके सभी प्लांट पे ये fertilizer ज़रूर इस्तेमाल कीजिए और करके रिज़ल्ट मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। पर एक चीज़ ज़रूर याद रखिए कि प्लांट के पॉट के साइज़ के हिसाब से आपको fertilizer यूज़ करना है। अगर आप ज़्यादा fertilizer यूज़ करेंगे तो प्लांट ओवर फर्टिलाइज से मर भी सकता है। ये जो fertilizer मैंने बनाया, ये fertilizer आप फ्लावर प्लांट पे भी यूज़ कर सकते हैं, सकुलेंट पे भी यूज़ कर सकते हैं और आपके सभी इंडोर प्लांट पर भी यूज़ कर सकते हैं। ये fertilizer आपके प्लांट को डॉर्मेंसी पीरियड में भी healthy रखेगा। और ये दो महीनों में यानी कि जनवरी तक, दिसंबर से लेकर जनवरी तक प्लांट धीरे धीरे ये खाना आ, खाता रहेगा स्लोली स्लोली करके, क्योंकि डॉर्मेंसी में ज़्यादा प्लांट को fertilizer की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और मैं मेरे सभी प्लांट को फर्टिलाइज़ कर चुकी हूँ। मेरे पूरे जितने सारे इंडोर प्लांट, आउटडोर प्लांट सभी थे, सबको मैंने यही सेम खाद दे दिया है। और ये खाद आपके सभी प्लांट के जो ग्रोथ ग्रोथ को कंटिन्यू रखेगा, पर डॉर्मेंसी में प्लांट की ग्रोथ थोड़ा सा स्लो हो जाता है, तो इसलिए परेशान होने की कोई बात नहीं है। आ, जो खाद आ, मैंने बना कर दिया वही खाद अगर आप देंगे तो आप भी आप भी रिज़ल्ट देख पाओगे कि प्लांट के ग्रोथ कांस्टेंट है, पर थोड़ा सा स्लो ज़रूर रहेगा पर कांस्टेंट ज़रूर होगा। ये मैं अपनी खुद की एक्सपीरियंस से बता रही हूँ, क्योंकि मैंने जब से गार्डनिंग शुरू किया है तब से मैं यही खाद इस्तेमाल कर रही हूँ। So thank you guys for watching my video. I hope मेरी वीडियो आपको पसंद आया है और यूज़फुल अगर लगा है तो ज़रूर एक लाइक कर दीजिए और, और अगर आपको मेरे अपकमिंग वीडियोस देखना है तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं आपको हेल्प कर सकूँ। So bye, see you soon, happy gardening.